Learning Home के हिंदी चैनल में आपका स्वागत है।
आ, इस वीडियो में हम लोग Quick Access toolbar पे चर्चा करेंगे और चर्चा शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 यूज़ कर रहा हूं जो अभी तक का लेटेस्ट वर्जन है। यदि आप डिफरेंट माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आ, जो फीचर हैं मोर और लेस सिमिलर ही होंगे और यदि है तो थोड़ा बहुत आप जो है उसको एडजस्ट करके इस वीडियो को यूज़ करते हुए आप अपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में भी इस फीचर का को सीख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा जो पहला टॉपिक है वो है कि Quick Access toolbar है क्या। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फीचर है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। आ, इसके द्वारा आप कोई भी जो फंक्शन है जो और कमांड है उसको आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्या इसका पर्पस क्या है कि आप कोई भी कमांड को आप फिंगर टिप पे रख करके जैसे ही ज़रूरत पड़े तो आपको सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़े इतने सारे रिबन और टैब के बीच में, आप इजीली उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो ये kind of user friendliness feature है माइक्रोसॉफ्ट Word में। तो चलिए इसको एक्सप्लोर करते हैं। तो जो हमारा दूसरा पॉइंट ऑफ डिस्कशन है कि ये है, है कहाँ पे, तो आप देखेंगे कि आपके लेफ्ट हैंड साइड में एक छोटा सा एक आइकन है यहाँ पे, ये हमारा Quick Access toolbar का आइकन है और इसे हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पे जब जो इसको क्लिक करके हम इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। और हमारा जो तीसरा पॉइंट ऑफ डिस्कशन है कि इसको कैसे कस्टमाइज करते हैं। तो पहले हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे कि जैसे ही आप इसको क्लिक कीजिएगा तो आप देखेंगे कि बहुत सारे यहाँ पे चेक किया हुआ है, बहुत सारे अनचेक किया हुआ है। आ, यहाँ पे जो चेक किया हुआ है वहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे आया हुआ है और जो अनचेक किया हुआ है यहाँ पे नहीं है। आप देखेंगे सेव यहाँ पे है, undo, touch and mouse mode ये ऑप्शन है यहाँ पे। यदि हमें इसे नहीं रखना है और इसे हटा देना है तो हम इसे अनचेक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये धीरे धीरे हटता चला जा रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे कि सारे जो यहाँ पे जो पहले थे वो सारे हट चुके हैं। यदि हमें ऐड करना है तो यहाँ पे फिर क्या करेंगे, इसे चेक कर लेंगे और इसी तरह से। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे कि एक लिमिटेशन है कि इतना ही सारा ऑप्शन यहाँ पे दिखाया जा रहा है। तो यदि आपको और सारे कमांड यहाँ पे ऐड करना है और जो आप regular day to day basis पे यूज़ करते हैं तो उसको क्या करेंगे कि सपोज आपको टेक्स्ट हाईलाइटर यूज़ करना है तो आप टेक्स्ट हाईलाइटर को क्या कीजिए कि यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है add to quick access toolbar, और इसे आप क्लिक कीजिएगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पे चला आया है। आप सपोज आपको और सारे ऐड करना है तो आप उसे जस्ट राइट क्लिक करते जाइए और वहाँ पे ऐड होता चला जाएगा। यदि आपको ये नहीं पसंद है तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके करेंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन आएगा remove from quick access toolbar, आप इसे यूज़ करके यहाँ से हटा सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पे हटाया है।
अब यहाँ पे एक और जो चौथा और आखिरी पॉइंट ऑफ डिस्कशन है कि हम लोग कैसे more command in quick access toolbar को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आप इसके जब क्लिक कीजिएगा इस आइकन को, तो यहाँ पे सबसे नीचे में एक ऑप्शन है मोर कमांड्स। इसे आप जब प्रेस कीजिएगा तो आपको एक बॉक्स यहाँ पे दिखेगा और इस बॉक्स में आप बहुत सारे और जो फीचर है उसे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कि दो जो है ऑटो सेव एंड ओपन यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है और आप देखेंगे कि ऑटो सेव और ओपन यहाँ पे दोनों जो आइकन है वो दोनों दिख रहा है। इमेजिन कीजिए कि मुझे बहुत सारे और ऐड करना है, तो इसे हम क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट किया और यहाँ पे जो ऐड बटन है उसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐड होता चला जाएगा। कॉपी को ऐड कर रहा हूँ, तो सिमिलरली आप बहुत सारे आप ऐड करना चाहते हैं तो आप उसे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं ऐड कर रहा हूँ और आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप देखेंगे कि सारा जो है यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे एक और एक और फीचर है जो separator बोलते हैं उसे। जैसे सपोज यहाँ पे एक आप ये सारे दो तीन फीचर, दो तीन कमांड हैं और यहाँ पे दो तीन कमांड है और यहाँ पे चाहता हूँ कि मैं एक separator आ जाए ताकि हमें इजी आइडेंटिफिकेशन कर सके, तो वैसा भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे एक separator नाम का एक कमांड है, उसे आप यहाँ से ऐड कर लीजिए। और इमेजिन कीजिए कि मैं कॉपी और डिक्रीज फॉन्ट साइज के बीच में एक separator डालना चाहता हूँ, तो आप separator को ऐसे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो एरो है इसे मूव अप कीजिएगा। तो आप देखिए कॉपी और डिक्रीज फॉन्ट साइज के बीच में एक separator आ गया है और जैसे ही आप ओके कीजिएगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पे एक separator जो मैंने क्रिएट क्रिएट किया यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कैसे रीसेट करते हैं Quick Access toolbar को। तो यहाँ पे आप फिर से क्लिक कीजिए और मोर कमांड में जाइए और यहाँ पे आप देखेंगे कि एक ऑप्शन है रीसेट, और यहाँ पे जब आप इसको प्रेस कीजिएगा तो आपके पास दो ऑप्शन आएगा, reset only quick access toolbar, reset all customization. तो यहाँ पे मैं reset only quick access toolbar press कर रहा हूँ और चूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे एक आपको एक वार्निंग मैसेज आएगा, आप इसे यस कीजिए और जैसे ही आप ओके कीजिएगा तो आप देखेंगे कि जो जहाँ से हमने पहले शुरुआत किया था मोर कमांड से पहले, उसी स्टेटस में, उसी स्टेज में यहाँ पे ये आ, आ गया है। तो ये बेसिकली रीसेट हो गया मोर कमांड यूज़ करने से पहले। मोर कमांड फीचर में एक और ऑप्शन है कि कैसे हम लोग Export और इंपोर्ट ये जो ये है जो हमने जो कस्टमाइज़ किया है उस फाइल को कैसे हम लोग Export या Export कर सकते हैं, इस कस्टमाइजेशन फाइल को कैसे Export. इमेजिन कि आपने बहुत अच्छे ढंग से कस्टमाइज़ किया है और आपका लैपटॉप चेंज हो रहा है, तो आप इसे क्या कीजिएगा कि इसमें पहले आप Export करके इस फाइल को रख लीजिए और आपका जो नया लैपटॉप है उसमें उसे आप इंपोर्ट कर लीजिए। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि कैसे हम पहले Export करेंगे। तो Export यहाँ पे क्लिक करके और मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ और डेस्कटॉप पे यहाँ पे सेव कर लिया इसे और ओके कर लिया। अब यहाँ पे मैं सब कुछ डिलीट कर रहा हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ। आ, सब मैं डिलीट कर देता हूँ, रिमूव कर दिया यहाँ से सबको। अब मैं यहाँ पे अभी इसे इंपोर्ट कर रहा हूँ, आप देखेंगे इंपोर्ट, और मैं डेस्कटॉप पे जाऊँगा और उसे इंपोर्ट कर लूँगा। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे ये आया नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि इसे एक बार क्लोज करना पड़ेगा और फिर से इसे ऑन करना पड़ेगा, फिर से इसे ओपन करना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखेंगे कि जब मैं इसे दोबारा फिर से खोला तो आप ये फिर से सारे जो Quick Access toolbar से वो यहाँ पे फिर से आ चुका है। हमारा जो आखिरी पॉइंट ऑफ डिस्कशन है उसमें हम दिखाएंगे कि कैसे आप इसको Quick Access toolbar को रिबन के नीचे ला सकते हैं और या इसके ऊपर। अभी फ़िलहाल आप देखेंगे कि ये रिबन के ऊपर है, आ, तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखेंगे शो बिलो द रिबन, इसे आप क्लिक कीजिएगा तो ये सारा जो आ, ये है Quick Access toolbar है वो रिबन के नीचे मूव कर गया है। यदि आपको ये पसंद आता तो अच्छी बात है, नहीं पसंद आता तो इसे आप फिर से शो एबव द रिबन कर सकते हैं। आ, तो ये आप यहाँ से आइदर ऊपर या नीचे आप अपने कंफर्ट के अनुसार मूव कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और आशा है कि आपको Quick Access toolbar को समझने में ये थोड़ा मदद किया होगा।
आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक और शेयर कीजिए और इसी तरह के वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको नए वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।